नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash EDUTECH में। फ्रेंड्स, यूपी स्कॉलरशिप 2020-21 से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना सामने निकल कर आई है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आप अपना स्कॉलरशिप का स्टेटस कैसे देख सकते हैं। स्कॉलरशिप स्टेटस की जो आखिरी डेट है, कब से डेट स्कॉलरशिप स्टेटस आप देखना शुरू कर सकते हैं। प्लस एक चीज़ आपको और बताऊंगा, यहाँ पे लाइव प्रूफ आपको दिखाऊंगा कि आप स्कॉलरशिप स्टेटस कैसे देखेंगे, आपके कॉलेज से फॉरवर्ड हुआ है या अभी नहीं हुआ है। और फ्रेंड्स, जो सबसे ज़रूरी अपडेट है वो ये है कि स्कॉलरशिप फॉर्म का जो लास्ट डेट है वो कब तक है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि क्या पोर्टल फिर से खुलेगा या नहीं खुलेगा, उसको लेकर एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना सामने निकल कर आई है, जिसको मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। फ्रेंड्स, स्कॉलरशिप का जो पोर्टल है वो जरूर खुलने वाला है। तो फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को मैं वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना देरी किए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन थ्रू पता चल जाएगा जब भी आप बेल आइकन को प्रेस किए रहेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना है, वहां पे सरकारी जॉब फाइंड टाइप करके सर्च मारना है। जैसे ही आप यहाँ सर्च मारेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस सामने खुलकर आएगा और इस पर जैसे ही कुछ आए यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक कर कर आप देख सकते हैं कि UP scholarship status 2020-21 का भी एक ऑप्शन शो हो रहा है, UP scholarship form 2020-21। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यूपी स्कॉलरशिप की जो पोर्टल है, जो फॉर्म भरने की डेट है वो 15 दिसंबर 2020 तक थी, लेकिन अभी तक कई ऐसे छात्र हैं जिन्होंने स्कॉलरशिप फॉर्म नहीं भर पाए या फॉर्म भर दिए हैं तो उनका हार्ड कॉपी नहीं निकल पाया है। उनके मन में कई सारे सवाल हैं कि क्या उनका जो पोर्टल है वो फिर से खुलेगा या नहीं खुलेगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि सूत्रों से पता चला है कि बाईस दिसंबर को पोर्टल फिर से खुल सकता है। आठ से दस दिन के लिए पोर्टल फिर से खुलेगा, इससे ज़्यादा डेट नहीं होगी। मैक्सिमम हो सके तो इकतीस दिसंबर 2020 तक ही रहे, बाईस से खुल सकती है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपको मैं क्लियरली बता दूं कि अभी तो ऑफिशियली कोई भी अपडेट नहीं आई है। इसको आप ऑफिशियली ना मानिए, लेकिन ऑफिस जो स्कॉलरशिप का पोर्टल है उसका खुलना एकदम श्योर है, सर्टेन हंड्रेड परसेंट फिक्स है। तो फ्रेंड्स, यहाँ से कई बच्चे बार बार कमेंट करके पूछ रहे हैं कि स्कॉलरशिप पोर्टल खुलेगा या नहीं खुलेगा। बिल्कुल खुलेगा, क्योंकि कई हज़ार ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने अभी तक स्कॉलरशिप फॉर्म नहीं भर पाए। इसमें मैं बात करूँ तो बच्चों की कोई भी गलती नहीं है, क्योंकि स्कॉलरशिप पोर्टल पंद्रह दिसंबर को बंद हुआ और उसके एक हफ्ते पहले ही सर्वर प्रॉब्लम हो रहा था, कई बच्चों का ढंग से काम नहीं हो पा रहा था, तो उसमें बच्चों की गलती नहीं, ये सारी गलती समाज कल्याण विभाग के प्रॉब्लम है, सर्वर रिलेटेड जो भी इशू है तो वो उनकी जिम्मेदारी है, इसमें बच्चों की कोई भी गलती नहीं है। तो स्कॉलरशिप पोर्टल फिर से खुलना hundred percent sure and certain है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपको जो भी जिस भी कैटेगरी के आप हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं कि क्या कुछ अपडेट है। फ्रेंड्स, अगर आप फ्रेश हैं तो फ्रेश पर क्लिक करेंगे, रिन्यूअल वाले हैं तो आप रिन्यूअल पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, एक चीज़ क्लियरली यहाँ से आपको दिखा देता हूँ कि क्या कुछ अपडेट है, कब से कॉलेज में जो लास्ट डेट है। यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो लास्ट डेट है अभी तो दिखा रहा है पंद्रह दिसंबर 2020, लेकिन ये एक्सटेंड होगा। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि कॉलेज में हार्ड कॉपी जमा करने की जो डेट है वो 22 दिसंबर तक है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने जैसे स्कॉलरशिप फॉर्म भर दिया, आपका हार्ड कॉपी निकल गया, अभी तक आपने कॉलेज में फॉर्म नहीं जमा किया है तो जल्दी से जल्दी कॉलेज में फॉर्म जमा कर कर उनसे फॉरवर्ड करने, वेरीफाई करने को कहिए। इससे क्या होगा कि जैसे वो वेरीफाई कर देंगे। फ्रेंड्स, एक चीज़ आपको क्लियरली बता दूं कि स्कॉलरशिप की जो अमाउंट है वो कब से डिस्ट्रीब्यूट होगी, तो उसको लेकर भी एक महत्वपूर्ण सूचना सामने निकल कर आई है। जो फ्रेंड्स स्कॉलरशिप की अमाउंट है वो सभी छात्रों के बैंक अकाउंट में 26 जनवरी के बाद से भेजी जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ से आप देख सकते हैं कि करेक्शन डेट जो भी गलती है, जो भी आप में सुधार करना है आपको अपने फॉर्म से रिलेटेड, वो 20 से 30 जनवरी 2020 तक रहेगा। फ्रेंड्स, यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये प्रॉब्लम यहाँ से और स्कॉलरशिप जो बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र होंगी वो 25 मार्च 2021 तक सभी के बैंक अकाउंट में स्कॉलरशिप की जो अमाउंट है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे, जिन भी छात्रों का स्कॉलरशिप आना रहेगा। तो फ्रेंड्स, अब आपको बताऊंगा कि आप अपना स्कॉलरशिप स्टेटस कैसे देख सकते हैं। आपको अपने स्कॉलरशिप स्टेटस को देखने के लिए यहाँ से आपको UP Scholarship Status 2020-21 पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे एक सामने नया इंटरफेस खुल के आएगा। इसको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ से आप देख सकते हैं कि कई सारे ऑप्शन शो हो रहे होंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं कि इसका स्टेटस आप कैसे चेक करें, प्री मैट्रिक के लिए है और यहाँ पे प्री मैट्रिक इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए है और post matric other than inter जो कॉलेज लेवल के स्टूडेंट्स हैं जो ट्वेल्थ पास आउट कर दिए हैं। यहाँ से देख सकते हैं कि फ्रेश कैंडिडेट यहाँ से अपना स्कॉलरशिप स्टेटस चेक कर सकते हैं और रिन्यूअल वाले यहाँ से अपना स्कॉलरशिप स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ से देखिए एक ऑप्शन और भी दिखा रहा है, post matric other state students, जो दूसरे राज्य के छात्र हैं वो अगर फ्रेश हो या रिन्यूअल किसी भी कैटेगरी के हों तो उनका भी स्कॉलरशिप फॉर्म यहाँ से आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। कई बच्चे लगातार कमेंट कर पूछ रहे हैं, सर क्या हमारा स्कॉलरशिप आएगा या नहीं आएगा, हम दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं। तो ज़रूर आएगा फ्रेंड्स। ऐसे कई ज़्यादा बच्चे हैं जिन्हों बाहर बाहर की स्टेट से आकर एडमिशन लेते हैं, उसके बाद एग्जाम फॉर्म भरते हैं, स्कॉलरशिप फॉर्म भरते हैं, उसके बाद उनका स्कॉलरशिप भी आता है। यहाँ से आपको दिखा दूं कि रिन्यूअल कैटेगरी में यहाँ पे मैंने क्लिक किया है और स्कॉलरशिप का जो स्टेटस है उसको लेकर एक नया इंटरफेस सामने खुलकर आएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपको कुछ नहीं करना है, आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको फिलअप करना है, उसके बाद अपना date of birth fill up करना है, उसके बाद यहाँ से आप जैसे पासवर्ड फिलअप करेंगे और कैप्चा डाल देंगे, यहाँ से आपके सामने नया इंटरफेस खुल के आएगा जो सीधा आपके स्कॉलरशिप स्टेटस को शो करेगा। आपका स्कॉलरशिप स्टेटस तो अभी अगर कॉलेज से फॉरवर्ड हो गया होगा तो शो होगा, अदरवाइज़ वहाँ से कोई भी अगर प्रॉब्लम होगी, टेक्निकल इशू होगी तो वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं। आप सभी से अनुरोध है कि आप सभी अपना अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो भी पासवर्ड है, जो भी आपका क्या कहते हैं डेट ऑफ बर्थ है, उसको आप डाल के अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो सबसे बड़ी बात है, जो सबसे बड़ी अपडेट है वो ये है कि जो पोर्टल है वो फिर से खुलेगा। बच्चे परेशान ना हो, डेट जरूर खुलेगा, न बाईस को खुले पच्चीस को खुले, पाँच दिन के लिए खुले, दस दिन के लिए खुले, लेकिन जो पोर्टल है वो एक बार फिर से खुलने वाला है। इसको लेकर पीबी सिंह ने भी एक बार ऑफिशियली अपडेट दिया है। अगर वो वाला वीडियो आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे विजिट करके वो वाला वीडियो जरूर देख लीजिए। वहाँ पे जो समाज कल्याण विभाग के वरिष्ठ अधिकारी हैं पीवी सिंह जी, उन्होंने बताया है कि स्कॉलरशिप की जो डेट है वो बढ़ेगी। और जो मैं एक चीज़ क्लियरली आपको और बता दूँ कि nsp की जो डेट है वो भी पंद्रह दिसंबर दो हज़ार बीस तक थी, लेकिन अब उसे बढ़ा के इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस तक कर दिया गया। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिना देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। इससे क्या होगा, मैं यूपी स्कॉलरशिप रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन थ्रू पता चल जाएगा जब भी आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।